Uh, hey, what's up everybody? My name is Karan and welcome back to my channel again. My channel name is Exam Tapri. Hopefully आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, अपनों अपनों का ध्यान रख रहे होंगे, uh, जो कि uh, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है गाइस कोविड की सिचुएशन में। तो BITS के रिगार्डिंग हम लोग डिस्कशन करेंगे, क्योंकि BITS के बारे में बच्चों को बहुत सारे क्वेश्चन हैं कि किस तरीके से काउंसलिंग होगी, क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा भैया, तो इसके बारे में एक वीडियो बना दीजिए। तो मैंने कोशिश ये की है कि इस वीडियो में मैं लगभग सारी चीज़ें जो BITS की काउंसलिंग में होने वाली है उसको मैं कंपाइल करता हुआ चलूँ। तो जो भी स्टूडेंट्स इस साल BITS में पार्टिसिपेट कर रहा है वो चाहे तो इस वीडियो को देख सकता है, और देख रहा है तो अपने मित्रगणों के साथ शेयर भी कर सकता है। इससे होगा क्या, आपको ही थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा, आपके दोस्त को भी बेनिफिट मिलेगा, और दोनों को चीज़ों में थोड़ी ना थोड़ी जो है वो क्लैरिटी दिखेगी आप लोगों को, है ना। तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, और जिन्होंने शेयर करना है वो शेयर भी कर दो यार, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। आप लोगों को क्या ही जाएगा, एक अच्छी चीज़ है, मैं बता रहा हूँ, आप लोगों को नॉलेज मिल जाएगा, मुझे थोड़े से सब्सक्राइबर मिल जाएंगे, ठीक है। इंस्टा पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल भी है, इंस्टा का नीचे लिंक मैंने दे दिया है। चलो तो फिर आ, साथ ही साथ बता दूं, कुछ कॉलेजेस में अभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अमृता में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई अभी आप कर सकते हैं। चलो जी, तो देखो गाइस, BITS की COUNSELING PROCESS की अगर मैं बात करूं तो BITS का जो COUNSELING PROCESS है उसे इटरेशन कहा जाता है, ठीक है। इटरेशन, इटरेशन का मतलब होता है कि एक प्रोसेस जो है उसको रिपीट करना जब तक आप सक्सेसफुल, फाइनली जो सक्सेसफुल मतलब क्लोज टू सक्सेसफुल जो है रिजल्ट तक आप लोग नहीं पहुंच जाते। तो इटरेशन का मतलब इस तरीके से। अब BITS की जो हर राउंड की जो काउंसलिंग का जो प्रोसेस है उसे इटरेशन ही कहा जाता है। First, second iteration, third iteration, fourth iteration, इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे चल रही होती हैं, ठीक है जी। तो अब देखो, अगर आप BITS के प्रीवियस ईयर की कट ऑफ देखोगे किसी की वेबसाइट पे, तो वहाँ पे आप लोगों को दिखा रखेगा, फाइनल कट ऑफ दिखा रखेगा, first round, second round, third round, इस तरीके से मिलना थोड़ा सा मुश्किल है, तो उसके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है। देखो BITS में तो बहुत सारे बच्चों को एक कन्फ्यूजन कि क्या BITS में एक ही बार वो लगती है कट ऑफ, तो ऐसा नहीं है। इसमें भी बाकी प्रोसेस की तरह या बाकी कॉलेजेस में जैसे काउंसलिंग का प्रोसेस चलता है फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड, तो यहाँ पे iteration first, iteration second, iteration third, iteration fourth और कभी-कभी इटरेशन फिफ्थ तक भी चीज़ें चली जाती हैं। तो अब सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ कि अगर आपका रिजल्ट आ गया उसके बाद से प्रोसेस किस तरीके से शुरू होगा। तो उसके बाद सबसे पहला जो प्रोसेस होगा यार गाइज वो होगा कि जो भी आपने प्रेफरेंस भरी, भरी है, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि प्रेफरेंस का ऑर्डर और ब्रांचेस के बारे में जानना एक बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप लोगों को ब्रांचेस के बारे में नहीं पता है, आप लोग जैसे ट्वेल्थ के बाद अब आए हैं, आपको पता है कि सीएस में अंदर क्या पढ़ाया जाएगा डेप्थ में, तो आप किसी भी कॉलेज की वेबसाइट पे जाकर वहाँ पे उसका सिलेबस देख सकते हैं कि वहाँ पे कॉलेजेस में आपको क्या पढ़ाया जाने वाला है। तो सबसे पहले क्या होगा, कि आपने जो भी प्रेफरेंस भरी है, लाइक अगर मैं BITS की ही बात कर लेता हूँ तो BITS में जैसे कंप्यूटर साइंस है, है ना, BITS में जो और ब्रांचेस हैं, कंप्यूटर साइंस हो गया, इसके अलावा ईसीई भी एक ब्रांच है यहाँ पे शायद, एक मिनट में खोल ही लेता हूँ, है ना, इंटीग्रेटेड फर्स्ट ईयर डिग्री, तो इसमें कौन कौन सी ब्रांचेस है वो मैं एक बार आप लोगों को बता देता हूँ। तो जैसे इसमें देख लो आप, chemical engineering, civil engineering, computer science engineering, electrical and electronics है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग है और मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। तो इसको इस तरीके से समझते हैं, जैसे आपने अब प्रेफरेंस सबसे ऊपर डाली कि आपको कंप्यूटर साइंस चाहिए, ठीक है, आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, सारे बच्चे कंप्यूटर साइंस की तरफ भाग रहे हैं, तो पहले इसका एग्जाम्पल लेता हूँ। तो होगा क्या कि सबसे पहले आप लोगों का क्या आएगा, सबसे पहले आप लोगों का जो एक रैंक लिस्ट आएगी। रैंक लिस्ट किसके अकॉर्डिंग आएगी, जो भी आपके मार्क्स जो आपने गेन किए हैं BITS में, उसके अकॉर्डिंग आप लोगों की क्या आ जाएगी, एक रैंक लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। वो मार्क्स आपको दिखाएंगे नहीं मतलब, लेकिन एक रैंक के अकॉर्डिंग एक रैंक लिस्ट होती है। तो वो होता क्या है, इसके बाद वो फर्स्ट राउंड में, मतलब फर्स्ट राउंड में माना कि जैसे 100 बच्चे, मतलब मतलब आप मान लीजिए कि 100 मतलब 80-90 जो भी सीट्स हैं BITS के, है ना, तो आपका क्या होगा, तो जो भी स्टार्टिंग के 100 स्टूडेंट्स हैं, स्टार्टिंग के 100 स्टूडेंट्स मतलब जिनकी रैंक 1 से 100 तक है, और अगर वो उन्होंने सीएस अप्लाई किया है तो शुरुआत के जो 100 बच्चे हैं, 100 में से मानो आप 70 ने या 60 ने आप लोगों ने सीएस के लिए प्लान किया है, तो उन 60 बच्चों को वो सीएस की सीट मिल जाएगी फर्स्ट राउंड में, ठीक है। अब बची हुई 30 सीटों का क्या होगा आप ये कहेंगे, तो बची हुई 30 सीटें आपकी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग, अगर बचे मतलब एक में से 100 थे, 100 में 70 बच्चों ने ये ले लिया, अब बचे हुए 30 बच्चों ने कंप्यूटर साइंस को प्रेफरेंस ना देकर BITS की दूसरी ब्रांच, सिविल इंजीनियरिंग हो गया, दूसरी जो ब्रांचेस है उनको प्रेफरेंस दी है, तो उन बच्चों की, उन बच्चों को वहाँ पे सीएस नहीं मिलेगा, वो बच्चे दूसरी ब्रांचेस में शिफ्ट हो जाएंगे। और जो 100 से मतलब 130 तक जिनकी रैंक है और 130 में जिन जिन बच्चों ने अब कंप्यूटर साइंस भरा है वो बच्चे वहाँ पे उसको रिप्लेस कर लेंगे। तो इस तरीके से इसकी प्लानिंग होगी। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी ब्रांचेज वो भरें जो आपको अच्छी लग रही हैं, मतलब अगर आपको कंप्यूटर साइंस है सबसे ऊपर वो भरिए, फिर आपको लगता है सिविल चाहिए तो सिविल भरिए, उसके बाद केमिकल भरिए, उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग, जो आपको बेहतर लग रहा है उस तरीके से इसको आपको फिल करना है। तो सबसे पहले राउंड में ये होगा। अब पहले राउंड के बाद क्या होगा, जब अलॉटमेंट हो जाएगा, है ना, कि इस इस बच्चे को ये ये मिला है, इस इस बच्चे को ये ये मिला है, इस इस बच्चे को ये ये मिला है, तो उसके बाद क्या होगा, आप लोगों को फर्स्ट राउंड में कुछ ना कुछ अमाउंट देना पड़ेगा। कि जैसे मैं बता दूं आप लोगों को जो अमाउंट लगभग जो इनका है वो भी मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हुआ चलता हूँ, अगर पीडीएफ मुझे मिल जाती है अभी।
तो देखो, तो लगभग आप लोगों को लगभग मेरे को लगता है 2 लाख के आसपास आप लोगों को यहाँ पे फीस डिपॉजिट करनी पड़ेगी। सॉरी, अच्छा अच्छा एडमिशन फीस जो है 43,000 है और 1,99,000, तो लगभग 2 लाख रुपए आप मान के चलो कि फर्स्ट राउंड के बाद आपको देना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट राउंड का। क्या समझ गए अपन लोग? सबसे पहले आपका जो मार्क्स है उसके बिहाफ पे आपका रैंक आएगा, रैंक के बाद जो आपने प्रेफरेंस भरी है उसके बिहाफ पे आपको कॉलेजेस में सीट्स मिल जाएंगी। ठीक है, ये हो गई पहला राउंड, इसको कहते हैं फर्स्ट राउंड ऑफ इटरेशन। ठीक है, इटरेशन फर्स्ट राउंड हो गया। अब इसके बाद सेकेंड राउंड में हम आ गए। तो अब फर्स्ट राउंड में देखो, फर्स्ट राउंड में एग्जाम किस किस ने दिया है? सारे के सारे बच्चों ने एग्जाम दिया है। हो सकता है इनमें से बहुत सारे बच्चों को अच्छा एन आई टीज़ मिल रहा हो या मेंस में बहुत अच्छा परसेंटाइल हो, तो अब वो एडवांस की तरफ जाएं, तो कुछ ना कुछ बच्चे यहाँ से सीट्स छोड़ देंगे। अब कुछ बच्चे बोलेंगे भैया BITS में कौन सीट छोड़ता है, तो देखो हर कॉलेज में कहीं ना कहीं देखो जो टॉपर जो बच्चा है उसको अगर अच्छा कॉलेज मिलता जा रहा है, इंप्रोवाइज हो रहा है, अब जिसने जिसने BITS क्वालिफाई कर लिया वो मणिपाल या वीआईटी में तो नहीं जाएगा या एसआरएम में नहीं जाएगा, तो वहाँ की सीट्स तो उसने छोड़ ही दी ना। इसी तरीके से जिसको अगर BITS मिल रहा है, अगर उसको देखो जिसको BITS मिल रहा है टॉप, मतलब टॉप 50 बच्चों में स्टार्टिंग में, है ना, तो उनमें से बहुत सारे बच्चों को 50 में से आप मानो तीस, तीस चालीस, मतलब 50 में से 10 बच्चे तो आप ऐसे मानो जो वहाँ पे नहीं दिखेंगे आपको, वो क्योंकि उनका जो BITS का जो लेवल है पेपर का वो मेंस के इक्विवेलेंट है, तो मेंस में भी कहीं ना कहीं वो बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे होंगे, तो वो मेंस की तरफ चले जाएंगे और मेंस के बाद वो एडवांस की तरफ भी मूव करेंगे। कुछ बच्चों का क्वेश्चन है डोनेशन के होगा क्या? कुछ डोनेशन नहीं है, कोई डोनेशन नहीं है, कोई कास्टिज्म नहीं है, कुछ नहीं है। आइए कंपटीशन फाइट कीजिए, दम है तो ले लीजिए, नहीं तो अपने घर जाइए। सिंपल सी बात है, BITS का बहुत सिंपल सा फंडा यहाँ पे है। तो 2 लाख के आसपास आप पैसे तैयार रखिए, क्योंकि अगर जो डेट आएगी उसमें आप अपना फीस डिपॉजिट नहीं करेंगे तो आप लोगों को क्या किया जाएगा, आपको काउंसलिंग से बाहर कर दिया जाएगा। ठीक है जी। अब इसमें देखो, अगर मैं पिछले साल की, पिछले साल की क्यों बात करूं, और इसी साल की मैं बात कर लेता हूं, जो BITS का जो नोटिफिकेशन आया था ऑफिशियल वो कुछ टाइम पहले आया था, है ना, लेकिन कोविड के कारण वो थोड़ा सा चेंज हो गया। तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है deadline for the payment of fee slash advance fee. इसमें इन्होंने फर्स्ट राउंड के जो एडमिशन के बाद 31 जुलाई को जो हुआ था, फर्स्ट एडमिट लिस्ट के बाद 7 दिन का इन्होंने टाइम दिया था। 7 दिन का इन्होंने टाइम देकर क्या किया था, उसमें आपको एडवांस फी डिपॉजिट करनी थी। तो पहला राउंड यहाँ पे खत्म। अब फिर इसके बाद क्या शुरू होता है, announcement of admission of assignment after, देखो इसके बाद क्या होगा, deadline of the payment fee. अब इसके बाद क्या होगा, सेकेंड राउंड होगा। ठीक है, सेकेंड राउंड में सिमिलरली वो बच्चे जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया, पार्टिसिपेशन आपको शुरू से ही करना है, है ना। जिन बच्चों ने फर्स्ट राउंड में जिनको सीट नहीं मिली थी तो एक वेटिंग लिस्ट भी वो देते हैं, ठीक है, वेटिंग लिस्ट का भी करेंगे। तो वेटिंग लिस्ट में अब जिन बच्चों का है अब उनका नंबर आएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने अब फीस डिपॉजिट नहीं की होगी वहाँ पे। तो जिन बच्चों ने फीस डिपॉजिट नहीं की है वो काउंसलिंग प्रोसेस से बाहर हो जाएंगे और बाहर होने के बाद जो लोअर रैंक के जो स्टूडेंट्स हैं वो अब उनको, उनको, उनको अपना वहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलेगा। तो इस तरीके से सेकेंड राउंड होगा, फिर वहाँ पे फीस डिपॉजिट करने का होगा, इस तरीके से थर्ड राउंड होगा, इस तरीके से आगे चीज़ें चलते जाएंगी। अब क्वेश्चन है कि फर्स्ट राउंड में जिसने पेमेंट कर दिया होगा क्या उसको दोबारा फी पेमेंट करना है? बिल्कुल नहीं। जिसने फर्स्ट राउंड में पेमेंट कर दिया है उसको अब दोबारा फी पेमेंट नहीं करना है। वो अब क्या करेगा, सेकंड राउंड में काउंसलिंग में बैठेगा, फिर थर्ड राउंड के इटरेशन में बैठेगा, फिर फोर्थ राउंड के इटरेशन में बैठेगा और ऐसे बैठ बैठ कर अपनी रैंक को इंप्रूव करने की कोशिश करता रहेगा। तो इस तरीके से क्या हो जाएंगे, चार एक राउंड हो जाएंगे। चार राउंड होने के बाद बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होते हैं जो सिर्फ अब फर्दर काउंसलिंग में सिर्फ इसलिए बैठे हुए हैं कि उनकी रैंक इंप्रोवाइज हो जाए। जैसे किसी को मिल गई सिविल, अ, सिविल या केमिकल या जो भी यहाँ पे ब्रांचेज है अपन मान लेते हैं, वो उनको यहाँ पे मिल गई। तो अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वहीं पे बैठे रहते हैं कि चलो ठीक है, अगर इंप्रूव हुआ इंप्रूव हुआ तो ठीक है, अगर मैं मैन्युफैक्चरिंग से सीधा सिविल तक पहुँच गया या कंप्यूटर साइंस तक पहुँच गया तो, तो ठीक है, अदरवाइज मैं तो BITS छोड़ दूंगा। तो ऐसे बच्चे क्या करते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं। फोर्थ राउंड तक आप पहुँच गए, फोर्थ राउंड तक कॉमन राउंड है, जनरल राउंड अपन मान के चले। उसके बाद क्या होगा कि BITS आपसे बोलेगा कि नहीं भैया, अब आप यहाँ तक पहुँच गए हैं, आपको अब और फीस डिपॉजिट करनी पड़ेगी, और फीस डिपॉजिट करनी पड़ेगी, जो rest of the amount of the fee है वो आपको डिपॉजिट करना है। इसी के बाद आप फर्दर राउंड पे जाएंगे। ये तो या तो एक कंडीशन ये हो सकती है, या दूसरी कंडीशन क्या होगी कि अगर आप फर्दर राउंड्स में जाते हैं तो आपकी फीस का जो अमाउंट है वो कुछ डिडक्ट होकर आपको मिलेगा, पूरा डिडक्ट नहीं होगा, कुछ अमाउंट डिडक्ट होकर मिलेगा। लेकिन जनरली क्या होता है कि वो सेकंड राउंड की फीस मांग लेते हैं। मैंने जैसे बाकी फर्दर इस साल काउंसलिंग देखी है मणिपाल की और वीआईटी की, तो वहाँ पर उन्होंने क्या किया, सेकंड राउंड की में भी फीस मांग ली है ताकि कोई बच्चा अब सीट छोड़ कर ना जाए, क्योंकि और अगर जाना है तो वो चला जाए, ठीक है। तो इस तरीके से ये हो गया पांचवा राउंड। अब इसके बाद एक चीज़ और जो मुझे BITS की बहुत अच्छी लगी, उन्होंने क्या किया हुआ है कि इसके बावजूद भी, मतलब आपने पूरी फीस भी दे दी है तीन चार लाख रुपए। अब देखो यार, ऐसा तो है नहीं कि रईसों की कमी है इंडिया में, खूब रिच है ना। अब आप लोग बोलोगे भैया तीन लाख, चार पाँच छः लाख तो बहुत बड़ी बात है। मैं, मैंने ऐसे ऐसे बच्चों की काउंसलिंग की इस सेशन में जिनके लिए पाँच छः लाख रुपये कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो वो बच्चे क्या करते हैं, ऐसे भी बच्चे हैं, मतलब चांसेस इक्के दुक्के दो तीन चार बच्चे ऐसे होते हैं कि वो लोग क्या करते हैं, वो जब फाइनल राउंड में जब आपका वहाँ पे पहुँचने का है, ओरिएंटेशन वाला जो राउंड होता है, उसके बाद क्या करेंगे, मतलब कॉलेज कैंपस में पहुंचने का, वो लोग क्या करते हैं, बहुत सारे बच्चे वो वहाँ पे जाते ही नहीं हैं, नहीं जाते हैं तो उसके बाद BITS क्या करता है, वापस से रिपोर्टिंग वाले को वापस से एक इटरेशन और करवाता है और उसके बाद फाइनल जो बच्चे वहाँ पे रिपोर्टिंग करने आए हैं उनको वहाँ पे seat allotment हो जाता है। तो वेटिंग लिस्ट के कुछ और बच्चों को वहाँ पे इक्के दुक्के बच्चों को और वहाँ पे चांसेस मिल जाते हैं। तो इस तरीके से यार आपका जो होगा पूरा का पूरा प्रोसेस चलेगा। और फिर भी अगर रिक्वायर्ड होता है तो उसके हिसाब से इटरेशन का जो राउंड्स है वो जो है BITS आगे बढ़ा देगा। तो जो पूरा पूरा काउंसलिंग प्रोसेस है मैंने आप लोगों को समझा दिया है, समराइज़ आप लोग समझ गए होंगे होपफुली। कुछ और आपकी क्वेश्चन है BITS के रिगार्डिंग, आप मुझसे जुड़ सकते हैं, आप मुझसे INSTAGRAM पे चैट कर सकते हैं। नॉमिनल से जो चार्जेस हैं वो आपको पे करने पड़ेंगे। उसके बाद हम लोग बहुत डिटेल में कॉल पे या वीडियो कॉल पे या जैसा आप चाहें वैसा हम लोग डिस्कशन हम लोग एक बार कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट्स हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेरे ऑलरेडी BITS PILANI में हैं, कुछ हैदराबाद में हैं, कुछ गोवा में हैं। तो आने वाले टाइम पे कुछ उनके एक्सपीरियंस भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं कंटिन्यूसली तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, मुझसे जुड़ना चाहते हैं INSTAGRAM पे, इंस्टा का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तब तक के लिए ध्यान रखिए अपने लोगों का। जय हिंद, जय Bharat, bye bye guys, take care.